मित्रों, अब जो कंसेप्ट आपके सामने आ रहा है वो है शुद्ध और शुद्धि का, शुद्ध अशुद्ध का। मतलब आपके सामने कुछ यहाँ पे गलत मात्राएं दी गई हैं, गलत शब्द दिए गए हैं, आपको सही शब्दों का चयन करना है कि सही शब्द कौन से हैं। मतलब मात्राएं कुछ आपके सामने गलत रहेंगी और आपको पता लगाना पड़ेगा कि सही शब्द कौन सा है। ठीक है, तो आपके सामने ये शब्द दिए जा रहे हैं, कुछ उनको देख करके आपको बताना है कि सही शब्द कौन सा है। इसको बोलते हैं शब्द शुद्धि। चलिए बताइए, पहला दिया है जाति, जियाति, जात, जाति। तो बहुत ही सरल है भाई, पहले का क्या होगा? डी। इसमें जाति सरल है, बाकी सबके सब गलत हैं। देखिए दूसरा, ऋतु, ऋतु बड़ा है तो ऊ की मात्रा एक में छोटा ऊ है, एक में ऋतु और कौन सा, बताइए कौन सा सही है इसमें चारों में? बी ऑप्शन, वेरी गुड, बिल्कुल सही, बी सही है। अगला देखिए मधुसूदन लिखा है चार प्रकार से, बताइए मधुसूदन कौन सा सही है, कौन सा मधुसूदन सही है? मधुसूदन भी लिखा है तो मधुसूदन भगवान कृष्ण का नाम है, तो ए सही है, मधुसूदन। अगला बताइए, देखिए शुश्रूषा, शुश्रूषा, शुश्रूषा और शुश्रूषा, बताइए कौन सा सही है? अभी हमने आपको बताया था उस दिन सुषुप्त का बताया था और उसी से मिलता जुलता हुआ शुश्रूषा है, तो कौन सा सही है? तो देखिए फोर्थ का करेक्ट आंसर है डी, शुश्रूषा। तो इसके लिख के प्रैक्टिस कर लीजिए, शुश्रूषा, ओके, शुश्रूषा इसका सही है। अगला बताइए कौन सा सही है?
प्रभु।
प्रभु, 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 प्रभु। क्वेश्चन नंबर फाइव का कौन सा सही है?
प्रभु।
तो देखिए दो ही सही हैं, हो सकते हैं या तो ए वाला या तो बी वाला, बताइए कौन सा सही है?
ए।
गलत, ए वाला नहीं है सही, प्रभु में छोटा ऊ आता है तो बी वाला इसका सही है फिफ्थ का।
बी बी।
अगला देखिए क्लेश, क्लेश यानी कि कलह है, घर में लड़ाई होने वाली जो होती है क्लेश, मन में जो अंदर लड़ाइयाँ होती हैं उनको क्लेश बोलते हैं, जिनसे मन शांत नहीं रहता है। तो क्लेश, क्लेश, किलेश, कलेश, तो ये दोनों तो हो नहीं सकते हैं। ऊपर दोनों में बताइए कौन सा है क्लेश?
क्लेश। बी।
सिक्स्थ का बी कह रहे हैं आप, नहीं क्लेश नहीं होता है, क्लेश शाशीटी वाला हुआ करता है। लिख के प्रैक्टिस कर लीजिए, क्लेश। ओके, then देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन, क्षत्रिय, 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 तो ये दोनों तो होते नहीं, बताइए कौन सा क्षत्रिय होता है? सेवेंथ क्वेश्चन, ये वाला छा छत्री का पढ़ते हैं ना हम लोग, तो छा छत्री में क्षत्रिय, ठीक है ना, और बड़ा ही नहीं आता है, क्षत्रिय बोलते भले हैं मगर होता क्या है क्षत्रिय, ठीक है। चलिए बताइए जागृति कौन सा वाला सही है? तो ये तो हो ही नहीं सकता है। अब बताइए कौन सा सही है? जागृति, जागृति चलो छोटा है, फिर है एक जागृति बी वाला, फिर सी डी वाला है जागृति, कौन सा सही है बताइए एट्थ का?
एट्थ का सही है बी वाला सही होता है जागृति। क्या होता है?
जग
गृति। जहां पर ये नीचे रा लगता है वहां पे ऊ का भाव भी आता है, जागृति है ना, वहां पे ऊ का भाव भी आता है। जैसे हृदय, हृदय थोड़ा सा ऊ का भाव जुड़ा रहता है। अगला देखिए कौन सा सही है? प्रणेता, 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 नाइन्थ का, नाइन्थ का करेक्ट सही है सी। अभिषेक बताइए कौन सा सही है, कौन सा सही है अभिषेक? बहुत सिंपल क्वेश्चन।
सी
आ अभिषेक बिल्कुल सही, सी, अभिषेक सी वाला।
सी
अगला देखिए बताइए वर्षा कौन सा सही है, ग्यारहवां क्वेश्चन।
डी।
बिल्कुल सही जवाब है डी वाला वर्षा सही है। अगला क्वेश्चन देखिए विषाद कौन सा सही है, नाम मेरी स्पेलिंग सुनिए, विषाद, तो विषाद में कौन सा सही आएगा? विषाद, तो विषाद का सही है बी ऑप्शन, ओके, विषाद में बी आएगा। अगला बताइए विशिष्ट, विशिष्ट मतलब कोई खास चीज, कोई खास, थर्टीन क्वेश्चन बताइए कौन सा सही विशिष्ट, विशिष्ट का डी सही है। चलिए क्वेश्चन अगला है अष्ट, अष्ट, अष्ट बताइए कौन सा सही है? कहते हैं अष्टभुजाधारी, है ना, अष्टभुजाधारी, आठ भुजाओं वाली। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन बताइए कौन सा सही होगा? सी, अष्ट, अष्ट मतलब आठ, अष्ट मतलब आठ, है ना। चलिए अगला बताइए त्रिदोष कौन सा सही है? त्रिदोष, त्रिदोष मतलब तीन बुराई वाला, तीन दोषों वाला। फिफ्टीन, फिफ्टीन का गलत है, त्रिदोष होगा बी वाला, त्रिदोष ऐसे लिखा जाता है, ओके।
बी
और वैसे भी आप जानते हैं दोष ऐसे लिखते हैं, दोष माने कमी, बुराइयां, दोष का उल्टा क्या होता है? गुण, तो त्रिदोष इस तरीके से लिखा जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है षोडश, कौन सा सही है? षोडश, सिक्सटीन क्वेश्चन, षोडश। देखिए शो जो होता है ये षटकोण से शुरू होता है, षोडश, ओके, और डा यहाँ पे डा लगता है, षोडश, काखा गाघा अंगा, षोडश। अगला देखिए आषाढ़ कौन सा सही है? आषाढ़, अखाड़ तो हो ही नहीं सकता, आषाढ़ी भी कुछ नहीं होता है, तो आषाढ़ कौन सा वाला सही है?
बी
बी वाला, ओके। अगला क्वेश्चन ऋषिकेश कौन सा सही है बताइए? ऋषिकेश, आपने देखा होगा स्टेशन का नाम ऋषिकेश, रा शी केश एसी, हाँ ऋषिकेश। अगला बताइए कौन सा सही है? अल्हाद, आहल, आह्लाद, आहल, आह्लाद, अल्हाद, कौन सा सही है? नाइनटीन क्वेश्चन का, नाइनटीन क्वेश्चन का है ए, आह्लाद, लिख करके प्रैक्टिस कर लीजिए, आह्लाद, ठीक है। अगला बताइए श्रृंगार, कौन सा श्रृंगार सही है?
बी
गलत। श्रृंगार जो है ए वाला सही होता है, श्रृंगार। श्रृंग एक आता है, इसमें दो नहीं आती हैं, इसमें श्रृंगार, ठीक है ना, श्रृंगार ये बहुत इंपॉर्टेंट है। श्रृंगार ये वाला सही है, बहुत से लोग ऐसे समझते हैं श्रृंगार, एक नहीं होता इसमें, ये मात्रा हट जाती है, ये आता है श्रृंगार, ये वाला है। अगला बताइए मृत्युंजय कौन सा सही है? Question number twenty one, Mrityunjay D वाला बिल्कुल सही, मृत्युंजय।
D
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू बताइए, श्रेयकर, श्रेयस्कर, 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 ट्वेंटी टू का क्वेश्चन नंबर कौन सा सही है? ट्वेंटी टू का है बी, श्रेयस्कर, श्रेयस्कर। चलिए बताइए षष्ठम कौन सा सही है? षष्ठम, षष्ठ, षष्ठ, ये दोनों तो हो नहीं सकते, उन दोनों में ऊपर में है तेईसवां नंबर, षष्ठम या षष्ठम? ए षष्ठम बिल्कुल सही, षष्ठी, षष्ठम। अगला बताइए अनुग्रहित कौन सा वाला सही है? मैं अनुगृहित ग्रहित हुआ, तो करेक्ट आंसर है सी, अनुगृहीत, अनुगृहीत, ठीक है ना। यहाँ पे क्या आएगा? रा आएगा, ठीक है ना। Then अगला बताइए अन्योनाश्रित, अन्योनाश्रित का कौन सा सही है? अन्योनाश्रित, अन्योआश्रित, अन्योआश्रित, ये तो हो ही नहीं सकता, ये तो गलत है पूरा। अब बताइए इन तीन में से कौन सा सही है? करेक्ट आंसर इसका ए, ठीक है ना, करेक्ट आंसर इसका ए, अन्योन्याश्रित, अन्योन्याश्रित। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है छब्बीसवां, विश्लेषण, बताइए कौन सा है विश्लेषण सही? पहले ही दिख गया ये वाला विश्लेषण, सात है षटकोण, ओके। Then अगला है परिणति, परिणत, परिणति, परिणति, प्रणति, बताइए कौन सा है?
डी
प्रणति कह रहे हैं आप,
ए
करेक्ट आंसर इसका बी, परिणति, परिणति, छोटा ई की मात्रा, बड़ी ई नहीं तो ये परिणति। अगला बताइए कौन सा सही है? अभी बताया था मैंने 28 का, क्या होता है? कवि का विलोम शब्द कवियित्री, याद आया? कवि का विलोम शब्द कवियित्री। ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन, अध्येता, अध्येता, अधेता, अध्याता, कौन सा है? ए, ए होता है अध्येता, ठीक है ना। फिर प्रदर्शनी, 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 ये तो गलत ही है। प्रदर्शनी ये भी गलत है। बताइए दोनों में से कौन सा सही है? ए, प्रदर्शनी, प्रदर्शिनी, प्रदर्शिनी, ठीक है ना, प्रदर्शिनी। हमेशा जिसके ऊपर जैसे प्रादर बोल रहे हैं तो आगे वाले के ऊपर आता है प्रदर्शिनी। तो इस तरीके से ये हमारा था, कौन सा पार्ट था ये, जिसमें हमने देखा कि किस तरीके से शब्द शुद्धि करते हैं। इस तरीके से और भी यदि वीडियो के साथ आप जुड़े रहना चाहते हैं तो हमारे इस वीडियो को लाइक करिए और कमेंट बॉक्स में अपना बहुमूल्य सुझाव दीजिए। धन्यवाद।